Hello everyone and once again welcome to WS Cube Tech YouTube channel मैं हुमर तश्कीर हो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करने वाले हैं हम लोग बहुत दिनों से सुन रहे हैं कि जो फेस्बुक की औरगनिक रीच है वो डिक्लाइन करें यानि कि फेस्बुक की जो औरगनिक रीच है वो कम होती जा रही है 2013-14 में ऐसा नहीं था 2013-14 में अगर आप कोई पोश्ट डालते थे अपने पेच के ओपर कोई पोश्ट डालते थे उसके बाद भी आप क्या देख रहे हैं कि जो औरगनिक आपको ग्रोथ मिलनी चाहिए औरगनिक जो रीच मिलनी चाहिए वो उतनी नहीं मिलती है वो डिकलाइन हो रही है ठीक है तो कुछ एक दो रीजन्स है इसके पीछे आज मैं उन रीजन्स की बात करने वाला हूँ चलिए शुरू करते हैं और जो सबसे इंपॉर्टेंट रीजन है जो सबसे पहला रीजन है वो है अब जैसा कि आप लोगों ने कई बार न्यूज में भी सुना होगा शोशल मीडिया के ब्लॉग्स फॉलो करते हैं तो वहाँ पर भी देखा होगा फेस्बुक as a platform बहुत जादा विवादों में रहता है ठीक है अगर बात करें एक बेड़ साल पहले की तो भी वहाँ पर Cambridge Analytica प्राइवेसी डेटा इन सब चीजों को लेकर बहुत से issues हमेशा फेस्बुक के साथ रहे तो फेस्बुक ने क्या कहा कि मैं अपने algorithm को एक बार फ आपकी news feed में पहले दिखाई देगा जो आपसे directly connected है आपके friends है या आपके family अप friends family कैसे है आपको याद होगा अगर आप use करते हैं फेस्बुक के profile को अच्छी तरह की से use करते हैं सारे options use करते है तो आपने देखा होगा आपको family का भी section वहाँ पर दिखाई देता है ठीक है अब family और फिर family के जो persons हैं उनसे connected लोग तो वो जो network बनता है ठीक है family का, relatives का, friends का ठीक है उस network का जो content है वो लोग जो content डालेंगे वो आपकी feed में priority पे दिखेगा ऐसा Facebook ने decide किया वो इसलिए क्योंकि data अगरा का issue है और वो चाहता है कि जो Facebook का platform है जिस तरीके से उसकी शुर ads जो है वो Facebook के उपर चल रहा है पर शुरुवात में जब Facebook आया introduce हुआ तब वो एक तरीके का social networking platform था मतलब more of the social networking platform था आज हम देखते हैं बहुत सारे ads उसके उसके उपर है तो वापस वो कोशिश कर रहा है कि वो friends and family content को priority दे सके ये तो होगे हमारा पहला reason और अगरी करते ह तो definitely आपकी जो marketing की post है ठीक है जो marketing की post है वो definitely उसमें थोड़ा सा decline आएगा उसके engagement में उसकी reach में decline आएगा तो वहाँ पर आपको organic reach उतनी नहीं मिलने वाली है दूसरा एक और reason है वो इन दोनों points को मैं एक बार पढ़ देता हूँ फिर आपको इन दोनों points को मिला के समझा आपको clarity आ जाएगी more content is being published and there is newsfeed space for it to be shown there are more than 30 billion pieces of content published every month on facebook and the third point is facebook provides only the most relevant content to each user in order to increase engagement and optimize user experience the content shown is tailored to each user's individual interest अब इन दोनों points को मैं एक बार आपको समझा देता हूँ space limited है newsfeed की भी space limited है ऐसे में अगर बहुत जादा content आ रहा है आपकी newsfeed के उपर तो वहाँ पर कैसे algorithm काम करेगा वो priority देखेगा कि भाई इस newsfeed के suitable बहुत सारे contents आ रहे हैं तो algorithm क्या चेकरेगा priority चेकरेगा कि किस content की priority क आप दिखाई देना चाहिए तो अब यहाँ बहुत सारे content है 100 content है यहाँ और यहाँ newsfeed में space कितनी है 5 अब 100 content को पांच में दिखाना है वो भी priority के basis में कैसे possible है बहुत मुश्किल है तो 95 जो content है उनको तो सफर करना ही पड़ेगा उनकी तो आरगैनिक reach रुखी जाए क्योंक पर वो सारा content कैसे दिखाई देगा तो यह एक पहली वाली problem तो यह होगी दूसरी problem यह है जिसकी वज़े से organic reach हमें decline होती दिखाई देरी हां बट फिर भी मैं next videos में cover करने वाला हूँ कि फिर भी हमारे पास ऐसे scope होते हैं थोड़े बहुत ऐसे chances हैं जहां पर हम strategy use करके well planning मे जाकर organic reach ले सकते हैं और आप ऐसे examples भी देखते होंगे अब यहां पर जो third point था वो यह था कि भाई जब इतना सारा content है तो algorithm किस तरीके से काम करेगा हो सोचे का जो most relevant है किसी भी news feed के according किसी भी user के profile के according उसके interest के according उसका जो behavior or social media के उपर उसके according उसने जो pages like कर रखें उसके according जो उसके सबसे relevant content है वो दिखाये जाएगा तो 100 में से पांच की space है उसमें भी priority बन गई उसमें भी relevancy बन गई तो और chances कम हो गए तो यह कुछ मिला जुला के कुछ reasons हैं जो यह बताते हमें कि हाँ भाई Facebook की जो organic reach है organic growth है वो थोड़ी सी decline कर रही है और अगर आप business है तो आ content है वो उसको priority दे सके अब देखो एक और बात बहुत ध्यान में रखना यह आप देख रहोगे पिछले 4-5 सालों में Facebook algorithm कई बार चेंज हो हमें पहले organic reach मिलती थी अब नहीं मिल लए है आगे future में 6 महिने बाद एक साल बात कुछ और भी हो सकता ठीक है तो आपको constant experiments करते रह आदो आपकी post जो है 10,000 cross कर जाएगी ऐसा नहीं you have to do some experiments and those experiments are based on the type of the post that you are doing and the time at which your post is coming like बहुत जारे factors है जिनके उपर इस सारी चीज़े depend करती है तो आपको अलग-अलग experiments करने है दोस्तों आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा कि Facebook की organic reach क्यों decline हो रही है मिलता है next video में till then goodbye